दुनिया एक ऐसे दौर से गुजर रही है जहां बड़े देश युद्ध में फंसे हैं और वैश्विक डिफेंस बाजार का संतुलन बदल रहा है। इस बदलाव के बीच भारत एक नया खिलाड़ी बनकर उभर रहा है। क्या भारत रूस को पीछे छोड़कर डिफेंस मार्केट का नया सुपर पावर बन सकता है? आज हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे। रूस यूक्रेन युद्ध ने वैश्विक डिफेंस मार्केट को गहराई से प्रभावित किया है। रूस, जो पहले कई देशों को डिफेंस उपकरण सप्लाई करता था, अब खुद इस युद्ध में फंस गया है। नतीजतन कई देश अब दूसरे विकल्पों की तलाश में है और भारत इसमें एक प्रमुख खिलाड़ी बनता जा रहा है। रूस की स्थिति कमजोर होती देख अब कई देश भारत की तरफ देख रहे हैं। आर्मेनिया, गुयाना और अब मिस्र जैसे देश भारत से डिफेंस उपकरण खरीदने की होड़ में है। इससे साफ होता है कि भारत का डिफेंस मार्केट में प्रभाव बढ़ता जा रहा है। भारत का आकाश एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम वैश्विक बाजार में धूम मचा रहा है। 30 किलोमीटर के दायरे में किसी भी फाइटर जेट, ड्रोन या मिसाइल को सटीकता से गिराने की क्षमता रखने वाला ये सिस्टम भारत को डिफेंस इंडस्ट्री में एक अलग पहचान दिला रहा है। मिस्र, जो पहले जर्मनी और रूस जैसे देशों से डिफेंस उपकरण खरीदता था, अब भारत की ओर देख रहा है। अगर आकाश मिसाइल सिस्टम की डील फाइनल होती है तो ये भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट को एक नई ऊंचाई पर ले जाएगा। जहां रूस युद्ध में उलझा हुआ है और अपने पुराने साझेदारों को निराश कर रहा है, वहीं भारत इस खाली स्थान को तेजी से भर रहा है। रूस की यह कमजोरी भारत की सबसे बड़ी ताकत बनती जा रही है। अफ्रीकी देशों ने पहले अर्जुन टैंक्स जैसे उच्च गुणवत्ता वाले भारतीय डिफेंस उपकरण खरीदे हैं। अब आकाश मिसाइल सिस्टम और अन्य उपकरणों के साथ भारत की अफ्रीका में पकड़ और भी मजबूत होती जा रही है। भारत की डिफेंस इंडस्ट्री सिर्फ विदेशी बाजारों पर निर्भर नहीं है। भारत में किए जा रहे नए नए नवाचार जैसे आकाश मिसाइल सिस्टम, अर्जुन टैंक और आधुनिक ड्रोन तकनीक भारत को आत्मनिर्भर बना रहे हैं और वैश्विक बाजार में एक मजबूती दे रहे हैं। साल 2023 से 24 में भारत ने 21,000 करोड़ रुपए का डिफेंस एक्सपोर्ट किया, जो पिछले साल से 32.5% ज्यादा है। भारतीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इस पर गर्व जताते हुए कहा कि भारत का डिफेंस एक्सपोर्ट अब एक नए युग में प्रवेश कर चुका है। भारत सिर्फ रूस को नहीं बल्कि चीन के दबाव का भी सामना कर रहा है। चीन ने हाल के वर्षों में अपनी डिफेंस इंडस्ट्री में भारी निवेश किया है और भारत को इसी प्रतियोगिता में अपनी जगह बनानी है। भारत सिर्फ एक सप्लायर नहीं बल्कि एक रणनीतिक साझेदार के रूप में भी उभर रहा है। अंतर्राष्ट्रीय डिफेंस सम्मेलनों में भारत की भागीदारी बढ़ती जा रही है और इससे भारत का वैश्विक प्रभाव और भी गहरा हो रहा है। भारत न केवल अफ्रीकी देशों बल्कि अन्य एशियाई देशों के साथ भी अपने डिफेंस संबंध मजबूत कर रहा है। इंडोनेशिया, वियतनाम और फिलीपींस जैसे देश भी अब भारत से डिफेंस उपकरण खरीदने में दिलचस्पी दिखा रहे हैं। यूरोप के कई देश, जो पहले सिर्फ अमेरिका और रूस से डिफेंस उपकरण खरीदते थे, अब भारत की ओर भी देख रहे हैं। भारत का गुणवत्ता और सस्ती कीमतों का कॉम्बिनेशन इसे एक आकर्षक विकल्प बना रहा है। भारत की डिफेंस इंडस्ट्री में अब निजी कंपनियों का भी बड़ा योगदान है। टाटा, महिंद्रा और लार्सन एंड टुब्रो जैसी कंपनियां भारतीय डिफेंस इंडस्ट्री को नई ऊंचाइयों पर ले जा रही है। भारत का डिफेंस रिसर्च और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन डीआरडीओ देश की डिफेंस टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। डीआरडीओ के द्वारा बनाए गए उपकरण अब विश्वभर में पहचाने जा रहे हैं। इजरायल के साथ भारत की डिफेंस साझेदारी भी तेजी से बढ़ रही है। दोनों देश एक साथ मिलकर नई तकनीक विकसित कर रहे हैं, जो उन्हें युद्ध में अधिक सक्षम बना रही है। समुद्री सुरक्षा के मामले में भी भारत ने बड़ी छलांग लगाई है। भारतीय नौसेना अब अत्याधुनिक युद्धपोत और सबमरीन के साथ समुद्री सीमाओं की सुरक्षा कर रही है। भारतीय वायुसेना ने भी आधुनिक फाइटर जेट्स और हेलीकॉप्टर्स के साथ अपनी क्षमताओं को और मजबूत किया है। भारत अब अपने देश में ही फाइटर जेट्स का निर्माण कर रहा है, जिससे उसकी आत्मनिर्भरता और भी बढ़ रही है। भारतीय सेना अब नई तकनीक और आधुनिक उपकरणों के साथ खुद को सुसज्जित कर रही है। इससे न केवल सेना की ताकत बढ़ रही है, बल्कि यह भी सुनिश्चित हो रहा है कि वह किसी भी चुनौती का सामना कर सके। स्पेस और साइबर डिफेंस में भी भारत ने महत्वपूर्ण प्रगति की है। भारत का साइबर सिक्योरिटी नेटवर्क मजबूत हो रहा है और भारतीय स्पेस प्रोग्राम में डिफेंस उद्देश्यों के लिए नए उपग्रह लॉन्च हो रहे हैं।